तो सारे लोगों को अभी पता नहीं है कि ECR और ECNR पास्पोर्ट क्या होता है और इन दोनों में क्या फरक होता है सोगाज मैं ही इंजिनियर राजा और मैं आप से स्रेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूटुब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये हैं तो इस रेट बटन को दबा के यूटुब चैनल को सबस्काइब कर लिजिए और इस तरिका का नया नया वीडियो पाईए आप रोजाना तो आज के वीडियो में मैं आपको step by step और details में देखाने वारा हूँ कि कैसे आप समझेंगे कि ECR passport और ECNR passport क्या होता है और इन दोनों में क्या फरक होता है चलिए वीडियो को start करते हैं SHUT UP AND SIT DOWN सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ECR passport क्या होता है ये दसवी से कम पढ़े लिखे लोगों को जारी होता है ये passport आप सिर्फ अधार काट के base पे बनवा सकता है बट आपको ये passport बनवाते हैं तो आपको 18 ऐसे country है जहां पे आपको एगरिमेशन के चक्कर लग सकते हैं तो आप सिर्फ ये passport है जो अधार काट के base पे बनवा सकते हैं बट आप कोई भी देश में से घोमने फिरने या इलाज के लिए जा सकते हैं आप काम करने के लिए ये passport से नहीं जा सकते हैं चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि ECNR passport क्या होता है देखिए ये passport जो है 10B class जो पास किये रहते हैं जिसका certificate होता 10B का वही ये passport बनवा सकते हैं तो ये passport से उनको ये benefit होता है कि वो दुनिया के कोई भी kunnne में जा सकते हैं घोमने प्रने के लिए गोम करने के लिए इलाज करने के लिए जा सकते हैं और उसको जो एग्रिमेशन के चक्कर नहीं लगेंगे वो बिंदास किसी देश में जा सकते हैं बट जो है ECR पासपोर्ट वाले को 18 AC कंट्री है जहां पर जाने के लिए उसको क्लियंस लेना परता है तो वो क्लियंस लेने के बाद ही 18 AC कंट्री है जहां पर जा सकते हैं चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि ECR और ECNR पासपोर्ट में क्या फरक होता है देखिए Employment के अलावा इलाज प्रहाय लिखाय गोमने भीरने के लिए आप अगर जाना चाहते हैं तो इसमें दोनों तरह के पासपोर्ट बाले जा सकते हैं जैसे ECR और ECNR दोनों तरह के पासपोर्ट बाले जा सकते हैं फरक वहां आता है जहां पे आपका ECR पासपोर्ट होता है तो आपको 18 देश ऐसे हैं जहां पे एगरिमेशन काउंटर से आपको क्लियरंस लेना पड़ेगा तभी आप जा सकते हैं जबकि ECNR वाले को क्लियरंस नहीं लेना पड़ता है वह बिंदास कभी भी कहीं भी कोभी कंटरी में जा सकता है चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि 18 कोन से कंटरी है जहां पे आपको अगर आपके पास ECR पासपोर्ट है तो आपको जो है क्लियरंस लेना पड़ेगा तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ step by step अठारा इसे कौन सी country है जहां पे आपको जाने के लिए क्लियंस लेना पड़ेगा यह 18 country से जहां पे आपको जाने के लिए एग्रिमेशन कॉंटर से क्लियंस लेना पड़ेगा यह देश है United Arab Emirat, UAE, The Kingdom of Saudi Arabia, KSA, Qatar, Oman, Kuwait, Bahrain, Malaysia, Libya, Jordan, Yemen, Sudan, Afghanistan, Indonesia, Syria, Lebanon, Thailand और Iraq तो यह 18 देश है जहां पे आपको जाने के लिए एग्रिमेशन कॉंटर से क्लियंस लेना पड़ेगा जबकि ECNR passport वाले कोई भी देश में कभी भी कहीं भी जा सकते हैं उसको जो है एग्रिमेशन कॉंटर से क्लियंस लेना पड़ेगा सोगाज इस तरीके से आप ECNR passport और ECR passport में फरक समझे अगर आपके पास ECR passport है तब तो आपको 18 country में जाने के लिए आपको एग्रिमेशन लेना पड़ेगा क्लियंस लेना पड़ेगा तभी इन 18 countries में जा सकते हैं लेकिन अगर आपके पास ECNR passport है तब तो आप कोई भी country में जा सकते हैं और आपको क्लियंस नहीं लेना पड़ेगा तो अगर आपके पास ECR passport है तो आप जो है एलाज घूमने फिरने प्रहाई लिखाई के लिए जा सकते हैं कभी भी कहीं भी कोई भी country में आपको जो है एग्रिमेशन की चक्कर नहीं लगेंगे फरक वहां आता है जहां पे आप काम करने के लिए जाते हैं वहीं फरक आता है ECR passport वाले को वहां पे इन 18 country में क्लियंस लेना पड़ता है जबकि आपको ECNR passport वाले को कभी भी कहीं भी कोई भी देश में जा सकते हैं उसको क्लियंस नहीं लेना पड़ेगा उस वह जो है passport बनाये रहते हैं वह तैंथ क्लास के certificate के से बनाये रहते हैं और ECNR passport वाले जो होते हैं वह अधार कार्ट के बेस पे passport बनाये रहते हैं वह परहे लिखे नहीं होते हैं इसलिए जो है वो पासपोर्ट जो है बनाए रहते हैं जबकり ECNR पासपोर्ट वाले कभी भी कहीं भी कुभी कंट्री में जा सकते हैं उसको केलियंस नहीं लेना पड़ेगा तो गैज आपने समझा कि ECR passport और ECNR passport में क्या फरक होता है और कौन-कौन सी जो है country में वो जा सकते हैं और कौन-कौन सी country में वो नहीं जा सकते हैं तो 18 ऐसी country है जहां पे आपको जाने के लिए केलियंस लेना परेगा तभी आप उस country में काम कर ले के लिए जा सकते हैं आप अगर इलाज के लिए प्रहाय लिखाय घूमने फिरने के लिए जा सकते हैं अगर आपके पास ECR passport है तो अगर आपके पास ECR passport है तब तो आप प्रहाय लिखाय घूमने फिरने काम करने के लिए भी जा सकते हैं आपको जो है कोई केलियंस लेना की जरूरत नहीं है सो ये फरक होता है ECR passport और ECNR passport में सो गाज अब तो आप समझी गए होंगे कि ECR passport और ECNR passport में क्या फरक होता है और इसमें क्या अंतर होता है अब आप से को भी पूछेगा कि ECR passport और ECNR passport में क्या फरक होता है और कौन-कौन से country में हम जा सकते हैं और कौन-कौन से country में हम नहीं जा सकते हैं तो आप उसको बहुत ही बिंदास और आसानी से समझा सकते हैं कि आप in country में जा सकते हैं और in country में आप नहीं जा सकते हैं अब तो आप समझे गए होंगे कि ECR passport और ECNR passport क्या होता है और इन में क्या फरक होता है अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप मेरे चैनल पे नया हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लेजिए सबस्क्राइब करने से यह होगा कि मैं इस तरीका का नया नया वीडियो में पड़े अपलोड करते रहता हूं और मेरे वीडियो से आपको जरूर कुछ ना कुछ नौलेज गिन होगा क्योंकि मैं नया नया टोफिक पे नया नया वीडियो में पड़े अपलोड करते रहता हूं सोग आज वीडियो को लाइक केजिए अपने फ्रेंड के साथ सेर केजिए आपके दिल में अगर कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में जाके कॉमेंट करके पूश सकते हैं क्योंकि मेरे पास जो भी कॉमेंट आता है मैं उसका रिपलाइ टाइम निकालके मैं उस पर्सन को मैं जो भीवार से उसको मैं जरूर देता हूँ तो अगर आपके दिल में कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में जाके कॉमेंट करके पूश सकते हैं